नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, मैं हूँ आपके साथ जोतिश गुरू शिरोमनी सचिन, मित्रो, कैसी है आपके नक्षत्रों की चाल, कौन-कौन से ग्रहे अपना राशी परिवर्तन कर रहे हैं, उसी के अनुरूप आपको देने कर राशी पल देने का प्रयास करते हैं मेश राशी, अपने पिता की सेहत का आपको ध्यान रखना होगा, उधार दिया हुआ पैसा आज नहीं मिल पाएगा, संतान प्राप्ती का प्रबल योग बना हुआ है, शुबरंग है आपके लिए नारंगी, आज पक्षियों की सेवा ज़रूर करिएगा व्रशबराशी, रिष्टों का जो वेरविरोत काफी समय से था, आज वो खत्म होगा, दोपहर बाद आपका काम सफल भी होगा, अपने परिवार में समय जरूर दे, शुबरंग है आपके लिए गुलाबी, आज किसी निर्धन कन्या या व्यक्ति को अन्न दान करिए, मिठ के लिए सफेद, आज चावल, दही और गुड कादान जरूर करें, करकराशी, नौकरी की बात आज पक्की होने वाली है, किसी भी काम में कोई लापरवाही कोता ही भूल कर भी ना करें, राजनीती से जुड़े लोगों को लाब होगा, अपना भेद किसी को ना दे, शुब लगानी होगी, वरना धन उकसान होगा, शुबरंग है आपके लिए लाल, आज शिवाले में या हो सके तो पीपल के विरक्ष की जड़ के पास एक शुदगी का दीपक जलाएं, बात करते हैं करने राशी की, मानसिक तनाव आज खत्म हो जाएगा, अपने संबंदों में ख आज आर्थिक स्थिती में थोड़ा सा कमी रहेगी, बच्चे कोई लापरवाही ना करें, पारिवारे के स्थिती थोड़ा सा भेतर होने लगेगी, शुबरंग है पीला, आज क्या करना है उपाएं, आज हो सके तो दुर्गा मंत्रों का जाब करें, व्रिश्यक राशी, र आई नोकरी की प्राप्ती की जो मुश्किलने थी वो खत्म होने जा रही है, अपना मकान आप खरीद पाएंगे, जरूरत मन्द बच्चों की हेल्प कर दीजिए, शुबरंग है आपके लिए लाल, आज जीवजन्तू की सेवा करिए, निर्धनों की मदद करिए, अच्छा मकर राशी, व्यापार से आपको लाब होगा, बड़े बुजर्गों के साथ आप कहीं तीर थिस्तल पर जा सकते हैं, मित्रों की सलह लीजिए, शुबरंगे आपके लिए मरून, आज क्या है उपाएं, केसर कतिलक अपने माथे पर करिए, कुमराशी, घर में कोई बदलाव ना करें, अपने कारे को समय पर करने का प्रयास करें, देवी दुर्गा की उपास ना करनी है, एक चुनरी, एक नारी अलो ने रपित करिए, शुबरंगे आपके लिए हरा, आज थोड़ा सा कच्चा दूद पीपल के जड़ में आप अवश्य रपित करिए, मीन राशी, प अपने माथे परतिलग जरूर करें, तो मित्रू ये तो था आज का देनिक राशी फल, कल नए देनिक राशी फल को लेकर इसी मंच के माध्यम से आपके साथ जुड़ना संभव हो सकेगा, दीजिये मुझे एजाजत, नमस्कार.